प्रिय पायलट साथियों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि हाल ही में हमारे 108 के फ्लीट में 50 नए बी एस सिक्स एंबुलेंस को जोड़ा गया है। तो आज हम इन्हीं बी एस सिक्स वाहनों के बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया को समझेंगे। आज हम बात करेंगे डीपीएफ के बारे में। डीपीएफ का मतलब है डीजल पार्टिकुलर फिल्टर। अगर आपकी एंबुलेंस के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यानी के मीटर में डीपीएफ की वार्निंग लाइट आएगी जो आपको अभी वीडियो में दिख रही है, तो उस मामले में क्या करना है। अभी जो बी एस सिक्स एंबुलेंस आई है उनमें डीपीएफ फिल्टर दिया हुआ है। डीपीएफ का काम होता है इंजन एग्जॉस्ट में जो धुआँ जनरेट होता है उसमें से कार्बन पार्टिकल को फिल्टर करना। हर ड्राइव में आपकी एंबुलेंस में कार्बन उत्पन्न होता है जो डीपीएफ में जमा होता रहता है। इसी जमा हुए कार्बन को क्लीन करने की प्रक्रिया को DPF Regeneration कहा जाता है। अगर डीपीएफ में कार्बन अधिक जमा हो जाए तो मीटर में डीपीएफ की चेतावनी आ जाएगी, जिसके लिए DPF Regeneration प्रक्रिया को शुरू करना होगा, जिससे हमारी एंबुलेंस का इंजन सुरक्षित रहे और ये करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस प्रोसेस को शुरू करने के लिए आप एंबुलेंस को किसी सुरक्षित स्थान में पार्क कर दी और इंजन को चालू कर दी। उसके बाद डैशबोर्ड में दिए गए DPF Regeneration बटन को 5 सेकंड तक प्रेस करके छोड़ दी। इस बटन को प्रेस करने से इंजन सेल्फ एक्सीलरेट होगा और आरपीएम बढ़ना शुरू हो जाएगा। ध्यान रहे, इस दौरान किसी भी पैडल को ना दबाए। ये प्रक्रिया 15 से 20 मिनट चलेगी और कार्बन क्लीनिंग पूरी हो जाएगी और मीटर पे आ रही डीपीएफ की वार्निंग लाइट भी हट जाएगी। साथ ही आप एंबुलेंस में दिए गए एडब्ल्यू यूरिया लेवल का भी ध्यान रखें और कम होने पे टॉपअप करवाते रहे। आप सब पायलट इन बातों का ध्यान रखें और अपनी ड्राइविंग का बेहतर से बेहतर रिजल्ट दे। Safe drive saves life. धन्यवाद।